नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 8 अप्रैल 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। के लिए मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। आज का दिन नई योजनाओं पे काम करने का है। आज का दिन आपके पेंडिंग काम जो हैं वो आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं उनको नई अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिलेंगी। पॉजिटिविटी कुल मिला के सब तरफ से आपके लिए इंडिकेटिव है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को दूर रखकर कुछ नयापन लाने का है जीवन में। अपने आप लाइफस्टाइल को चेंज कर सकते हैं। आज के दिन आप थोड़ा सा ब्रेक ले सकते हैं जब उन परिस्थितियों से, उन अवस्थाओं से जो आपको स्ट्रेसफुल सिचुएशन में डालती हैं। साथ ही साथ प्रोफेशनली आपके लिए कुछ ना कुछ बेहतर चेंज होने वाला है। उसके लिए अगर आप एफर्ट्स कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, कहीं पर आप कुछ प्रयासरत हैं, तो वो अब आपके प्रयास साकार होते हुए नजर आएंगे। जो लोग अब्रॉड सेटलमेंट की तरफ अब सोच रहे थे, प्लानिंग कर रहे थे, अब उसमें तेजी आते हुए आप देखेंगे। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए कुछ नया ठोस निर्णय आप अपने और अपने परिवार के लिए ले सकते हैं। खासतौर पे अगर आप प्रॉपर्टी से संबंधित कोई विचार कर रहे थे, विचार विमर्श कर रहे थे, ऑप्शंस देख रहे थे या फिर कुछ अरेंजमेंट करने में लगे हुए थे, तो अब वो परिस्थितियां आपके लिए साकार होती हुई नजर आएंगी। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं भी दूर होंगी और परिवार में कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी आप देखेंगे। छोटी मोटी गेट टुगेदर भी हो सकती है जो आपके जीवन में चल रहे स्ट्रेस लेवल्स को बैलेंस आउट करती हुई जाएंगी। साथ ही साथ आज के दिन आप अगले तीन महीने की भी प्लानिंग कर सकते हैं, चाहे वह फाइनेंशियली एक्सपेंशन के जोन में आप बात करना चाहें या कुछ ना कुछ अपने ऊपर डेवलपमेंट की अगर आप कुछ प्लानिंग करना चाहें। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन रिलेशनशिप में अस्थिरता आ सकती है, मेंटल टेंशन आपको आपके पार्टनर की तरफ से मिल सकती है, मिसकम्युनिकेशन हो सकता है और आप कंफ्यूज्ड भी रह सकते हैं या आप खुद मिसअंडरस्टूड हो सकते हैं। इसलिए कम्युनिकेशन को क्लैरिटी के साथ आज आज के दिन रिश्तों में आगे बढ़ाना है। उन सभी तथ्यों को विचार विचार करके आगे बढ़ना है जहां से आपको नेगेटिविटी दिखती है या जहां से आप स्ट्रेस्ड आउट होते हैं। ओवरऑल अगर मैं सिचुएशंस देखूं तो पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए आप चल सकते हैं। प्रोफेशनली पॉजिटिविटी बनी रहेगी, लेकिन इस एस्पेक्ट को अगर ध्यान में रखते हुए चलें रिलेशनशिप वाले को, तो आप ओवरऑल आज के दिन बैलेंसिंग एक्ट में या बैलेंसिंग सिचुएशन में अपने आप को ढाल सकते हैं। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी सिंह राशि वालों आपके लिए बनी हुई है। सामान्यतः आज का दिन जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग निवेश करने के पॉइंट ऑफ व्यू से शेयर ट्रेडिंग या शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने की सोच रहे थे, उनके लिए अब अच्छी अपॉर्चुनिटीज आनी शुरू हो जाएंगी। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब साझा होता हुआ नजर आएगा। परिवार के सदस्यों की तरफ से कोई कोई बहुमूल्य राय, सूचना, संदेश मिल सकती है जो आपके स्ट्रेस लेवल्स को बैलेंस आउट करके जा सकती है। साथ ही साथ अगर आपको कोई लीगल प्रॉब्लम है या किसी लीगल विवाद में फंसे हुए हैं तो उससे भी आज के दिन रिलीफ मिलता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए कुछ ना कुछ नयापन जीवन में लाने के लिए बताता बताता हुआ जा रहा है। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने ऊपर भी काम कर सकते हैं, अपने लाइफस्टाइल को आप और इम्प्रूव कर सकते हैं, चाहे एक्सरसाइज करें, चाहे वॉक करें, चाहे कुछ ना कुछ अपने लिए आप नई चीज़ों को डेवलप करते हुए चल सकते हैं। नई योजनाओं पे भी आज के दिन काम करते हुए नजर आएंगे। अगर आज के दिन आप चाहते हैं कि फाइनेंशियली आप और अपलिफ्ट हों और अच्छी परिस्थिति आए तो आज के दिन सूझबूझ का परिचय दीजिए। लोगों से कामकाज जो आप करते हैं उसमें आपको सलाह मशवरा ले लेना चाहिए। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करके ही कुछ ना कुछ ठोस निर्णय लेने का है। आपके लिए भी आज के दिन ओवरऑल अगर परिस्थिति देखूं पहले से काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव मानी जाएगी। आपके खुद के कॉन्फिडेंस लेवल में आज के दिन वृद्धि होगी, आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, कार्यक्षेत्र में आप रिकॉग्नाइज होंगे, आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप प्रॉपर्टी को बेचने के लिए इच्छुक थे और आपको कोई ग्राहक की अच्छी डील नहीं मिल रही थी, उसमें भी आज के दिन आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। परिवार के साथ छोटी मोटी गेट टुगेदर हो सकती है या कहीं ना कहीं आपकी ट्रैवलिंग भी इंडिकेटिव है जो आपके स्ट्रेस लेवल्स को बैलेंस करेगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, जिस तरह से आपकी परिस्थिति चल रही है, कार्यक्षेत्र में आप रिकॉग्नाइज हो रहे हैं, आप अपने लिए अच्छी परिस्थिति या पेडेस्ट्रियल क्रिएट करते हुए जा रहे हैं, आपको अपर बॉसेस से आज के दिन प्रोत्साहन मिलेगा, नई दिशा की ओर आप बढ़ते हुए नजर आएंगे, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा रहेगा। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए रिकॉग्निशन से भरा भी हो सकता है। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब खत्म होता हुआ नजर आएगा, जिसकी सूचना, संकेत या दिशा आज के दिन आपको देखने को मिल सकती है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिव सिचुएशंस को लेकर चलने का है। साथ ही साथ आज के दिन संतान पक्ष की तरफ से भी आपकी टेंशन कम होती हुई नजर आएगी। हालांकि खुद के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा आप चिंतित रहेंगे, खासतौर पे सेकेंड हाफ के बाद। थोड़ा सा वर्क प्रेशर आज के दिन बढ़ सकता है, तो अपने आप को आपको मैनेज करते हुए चलना है। सारी सिचुएशंस को ऑर्गेनाइज तरीके से दिन की शुरुआत से ही आपको डील करने की कोशिश करनी चाहिए। लॉन्ग वर्किंग आवर्स या लॉन्ग सिटिंग आवर्स से आज के दिन आपको अपने आप को बचाना चाहिए, क्योंकि लोअर बैक में पेन या स्ट्रेस लेवल्स आपके at the end of the day बढ़ सकते हैं। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पारिवारिक स्थिरता को बना के चलना है। आज के दिन आपको आंतरिक सुख या आंतरिक पीस का अनुभव होगा। अपने आप इंटरनल पीस आप देखेंगे, एट पीस रहेंगे, शांति के साथ रहेंगे, नई चीज़ों को अनुभव कर पाएंगे, सुखद अनुभव भी होगा। परिवार के साथ बिताया गया समय या परिवार के किसी वृद्धतम सदस्य के द्वारा दी गई कोई बहुमूल्य राय आज आपके लिए रामबाण साबित हो सकती है। ट्रैवलिंग भी इंडिकेटेड है जो आपके स्ट्रेस लेवल्स को बैलेंस आउट करती हुई जाएगी।
बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करें। साथ ही साथ लंबे समय से अगर आप किसी प्रॉब्लम के साथ अटके हुए हैं, अपने आप से जूझ रहे हैं, किसी एक ठोस निर्णय पे आते आते आप रुक रहे हैं, कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियोज आपका अपने आप से चल रहे हैं, कोई इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, कोई स्ट्रेस लेवल्स आपके अगर हाई हैं, तो आज के दिन आपको किसी ऐसे व्यक्ति विशेष से सलाह मशवरा करना चाहिए जो आपका मेंटोर हो, गुरु हो या परिवार का वृद्धतम सदस्य भी हो सकता है। माता या माता तुल्य सदस्य के द्वारा दी गई कोई बहुमूल्य राय आज के दिन आपको इस प्रॉब्लम से निकाल सकती है। साथ ही साथ अगर रिलेशनशिप में अस्थिरता आपको दिख रही है तो किसी व्यक्ति विशेष से आज के दिन आप सलाह मशवरा कर सकते हैं जो आपके परिवार का वृद्धतम सदस्य भी हो सकता है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज के दिन आपकी सिचुएशंस ऑल टुगेदर पॉजिटिव रहेगी। अपने आप को आप नए मुकाम पर पहुंचते हुए देख पाएंगे। रोड ब्लॉक्स जो आ रहे थे सिचुएशंस में वो पॉजिटिव होते हुए नजर आएंगे। आपके जो ब्लॉकेजेस थे या डिस्ट्रैक्शंस थे, अब नेगेटिव जो आपको ढाल रहे थे, नेगेटिविटी की तरफ लेकर जा रहे थे, अब वो पॉजिटिव होते हुए नजर आएंगे। कुल मिलाकर सूचना आपके लिए सही है, इंफॉर्मेशन आपके लिए सही है। इसको अगर आप वेरीफाई करते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो, परिवार को लेकर किसी डिसीजन को लेकर हो, इन्वेस्टमेंट को लेकर हो, नौकरी चेंज करने को लेकर हो, बिजनेस एक्सपेंशन की को लेकर हो, कोई भी इंफॉर्मेशन सूचना जो आपको मिल रही है, अगर आप उसे वेरीफाई कर कर कोई ठोस निर्णय आज के दिन लेते हैं तो आपके लिए पॉजिटिविटी बनी रहेगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।